Hello welcome back, this is Rajkamal. Hello guys, आज का टॉपिक मैं डिस्कस करने वाला हूं Circuit Breaker के वर्किंग एंड प्रिंसिपल। नाउ इसके बाद जब जस्ट इमीडिएट जो होगा वो आपको मिलेगा इसका Circuit Breaker के ऑपरेशन कैसे होते हैं, जिसको रिले के साथ मैं कनेक्ट करके आपको बहुत बेहतर तरीके से समझाने वाला हूं। नाउ आपका आज का जो टॉपिक है वो है Circuit Breaker working principle. चलिए, क्या है इसका वर्किंग प्रिंसिपल, किन चीजों का खास ध्यान रखना होता है Circuit Breaker के अंदर। तो ये आपका कॉन्सेप्ट ऑफ Circuit Breaker मैंने बताया था। अभी मैंने यहाँ पे डिस्कस करना है sir working principle of Circuit Breaker क्या होता है। पहले मैं कुछ लफ्जों में इनको समझा दूं, फिर आप इसके बारे में बेहतर तरीके से समझ पाएंगे सर। <clears throat> पहले मैं बताता हूं अबाउट Circuit Breaker. देखिए, Circuit Breaker का वर्किंग प्रिंसिपल क्या होता है। सबसे पहले काम तो ये होता है सर कि अगर कोई कंडक्शन मोड में चल रहा है कहीं पे और कोई फॉल्ट हो गया तो उसको ऑटोमेटिक दो तार रिमूव हो जाए, जो मेन लाइन का सप्लाई हो उससे फॉल्टी कंडीशन ऑटोमेटिक रिमूव हो जाए। ये किसी भी Circuit Breaker का सबसे पहला प्रायोरिटी होता है। नाउ अब वर्किंग के साथ क्या ऐसे प्रिंसिपल है, क्या ऐसे कुछ मुख्य बातें हैं जिनका सर्किट थ्योरी के सॉरी जिनको आ, आप कहते हो Circuit Breaker के साथ ध्यान रखना बहुत जरूरी है। तो ये कहा जाता है कि कोई भी हेवी वोल्टेज के साथ जब आप डिस्कनेक्शन करते हो ना, तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है कि वो क्या होता है ना, जैसे ही डिस्कनेक्ट होगा, फॉल्टी कंडीशन वाला वायर जैसे ही डिस्कनेक्ट होगा सर, हेवी पोटेंशियल होने के कारण आर्क प्रोड्यूस होने लगता है। क्योंकि एक आपको पता है हर थर्टी थ्री के वी में के लिए आपको वन सेंटीमीटर का गैप मिलता है, पर थ्री के बी हर तीन के वी के लिए एक एम एम का गैप होना चाहिए, उससे कम गैप होगा तो वो स्पार्क करेगा। तो वही कंडीशन है जहां पे 400 केबी, 500 केबी, 700 केबी, 300 केबी, 220 केबी की बात होती है, तो वायर में इतना गैप होना चाहिए तभी आर्क प्रोड्यूस नहीं होगा। लेकिन जैसे कोई कॉन्टैक्ट एकाएक रिमूव होगा तो ऑब्वियसली Circuit Breaker के साथ दिक्कत क्या होती है, आर्क का फॉर्मेशन हो जाता है। तो प्रिंसिपल जो वर्ड आता है Circuit Breaker working principle, इन प्रिंसिपल का खासा ध्यान रखना होता है कि कोई भी सर्किट जो से ही अगर रिमूव हुआ, फॉल्टी कंडीशन के कारण वो हटता है, तो जो आर्क का फॉर्मेशन होता है वो जल्दी से जल्दी बुझ जाए या वो फॉर्म बिल्कुल नहीं के बराबर हो, कम से कम हो। क्योंकि अगर ये फॉर्मेशन रहता है जब तक वो आग के हवाले से, आग के थ्रू ही, यानी आर्क जिसको आप बोलते हो आर्क, आर्क के थ्रू ही अगर कंडीशन कंडक्शन मोड में हो तब भी आपका फॉल्ट रिमूव नहीं हुआ है, तब भी वो करंट इलेक्ट्रिसिटी जा ही रहा है। ओके ना, वो पूर्णतः रिमूव होना चाहिए, इस प्रिंसिपल का खासा ध्यान रखा जाता है। अब बात सुनिएगा यहाँ पे, तो क्या हुआ, सर्किट जैसे रिमूव होगा तो आर्क का फॉर्मेशन हुआ। अब इस आर्क का फॉर्मेशन होने से अगर मैं बोला आर्क, तब भी अगर दूर होने के बाद भी आर्क चल रहा है, आग का गोला चल रहा है, तो इलेक्ट्रिसिटी लगातार कंटिन्यूटी में फ्लो हो रहा है, इसका मतलब ना ये भी खत्म होना चाहिए। अब सुनिए, अगर इतना आर्क प्रोड्यूस होगा तो सर ये आर्क होने से ये इतना ज्यादा हीट भी हो जाता है कि वो उस सिस्टम यानी Circuit Breaker को गला देगा, डैमेज कर देगा फटाक से। तो ये भी एक बड़ा प्रॉब्लम है। तो इसके Working principle में खासा ध्यान रखना है। वर्क के मतलब वो ऑपरेट तो हो, लेकिन साथ के साथ जो उसके कारण साथ में हमेशा आर्क प्रोड्यूस हो जाता है वो जल्दी से जल्दी बुझ जाए, यानी आर्क का एक्सटिंग्विशन बहुत जल्दी हो, ये प्रिंसिपल इसका होना चाहिए। तो अब इसी चीज के लिए ना अपन क्या ध्यान रखते हैं कि इसमें अलग-अलग गैस, अलग-अलग ऑयल्स, अलग-अलग ब्लास्टिंग करते हैं जिससे ये प्रॉपर काम करता है। इसलिए बोलते हैं working and principle of Circuit Breaker, यानी इन प्रिंसिपल का भी खासा आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि जो आर्क उत्पन्न होते हैं उसको भी जल्दी से जल्दी निपटाना पड़ेगा। तो ये मेन वर्ड है। अब इसको लैंग्वेज में आप लोग को नोट डाउन करने के लिए मैं चीजें को दिखा देता हूं, समझाता हूं। तो यहां ये चीजों को देखिए, कहता है working principle of a Circuit Breaker. कहता है a Circuit Breaker essentially consist of fixed and moving contacts. आपको मैंने अभी पहले के लेक्चर में बताया, एक Circuit Breaker दो तरीके के कॉन्टैक्ट रखते हैं जिसको इलेक्ट्रोड कहा जाता है। ये एक तरीके से क्या होते हैं, इलेक्ट्रोड होते हैं, ओके। और ये एक होता है फिक्स्ड कॉन्टैक्ट, तो दूसरा क्या होता है, मूवेबल कॉन्टैक्ट, ये आगे पीछे मूव कर रहा होता है। Now consist of fixed and movable contact called electrodes. इसी को क्या कहा जाता है सर, इलेक्ट्रोड्स कहा जाता है। Now under normal condition, normal condition में क्या होता है, operating condition, normal operating condition, this contacts remain close. Normal condition में ये कभी भी ओपन नहीं होते, हमेशा क्लोज होते हैं, तभी तो कंटिन्यूटी वे में करंट आपका फ्लो करेगा। And will not operate automatically, और ये ऑटोमेटिकली ऑपरेट नहीं होता नॉर्मल कंडीशन में, अनटिल अनलेस, जब तक कि, अनटिल एंड अनलेस, जब तक कि द सिस्टम बिकम्स फॉल्टी, जब तक सिस्टम में कोई फॉल्ट नहीं आ जाए, सिस्टम या ट्रांसमिशन लाइन कोई फॉल्टी कंडीशन में ना आ जाए, तब तक ये ऑटोमेटिकली ऑपरेट नहीं होता है। Of course, of course the contacts can be opened manually और बाय रिमोट कंट्रोल। ऑफ कोर्स जहां की बोला जाता है the contacts can be opened manually, contacts को मैनुअली भी ओपन करते हैं। देखिए Circuit Breaker हमेशा ऑटोमेटिक ऑपरेट होता है, लेकिन मेंटेनेंस की अगर कभी बार बात होती है तो आपको ऑटोमेटिक भी उसको रिमूव कर सकते हैं, ऑटोमेटिक भी उसको हटा सकते हैं। तो क्या बोला है, of course the contacts can open manually और अथवा बाय रिमोट कंट्रोल, या रिमोट से भी आप इसको हटा सकते हैं व्हेनेवर, जब तक कि डिजायर्ड, जब आपको जरूरत हो। कभी ऐसा जरूरत होता है कि मान लो फॉल्ट नहीं है, फॉल्ट नहीं है लेकिन उसके बाद भी फॉल्ट नहीं है लेकिन उसके बाद भी आपको अगर उसको हटाने की जरूरत है तो आप मैनुअली हटा सकते हो, या रिमोट कंट्रोल के थ्रू आपके पास ऐसा मैकेनिज्म है, आपने यहाँ बटन दबाया वो ऑटोमेटिकली डिस्कनेक्ट हो गया, ये हो सकता है। अगर फॉल्टी के अलावा ये भी ऑप्शन है, मैनुअली हटा सकते हो। लेकिन सर एग्जाम में आपका कंपटीशन में, जैसे पहले वीडियो में बताया, आप, आपको बताया था कि आपसे क्वेश्चन पूछता है कि Circuit Breaker कैसे ऑपरेट होता है, मैनुअली, ऑटोमेटिक या दोनों कंडीशन में, नन ऑफ this, हमेशा ऑटोमेटिकली ऑपरेट होता है। ओके, मैनुअली तो बात करा है कि अगर फॉल्टी नहीं है तो आप मैनुअली भी इसको हटा सकते हैं या रिमोट के थ्रू भी उसको हटा सकते हैं, अगर आपकी ऐसी डिजायर है, है ना, नीड है तो। When a fault occurs on any part of the system, क्या कह रहा है, जब a fault occurs on any part of the system, अगर कहता है कि Circuit Breaker के किसी भी पार्ट में अगर कोई फॉल्ट अकर्स होता है, the trip coil of Circuit Breaker gets energized. ऐसे कंडीशन में बोलता है कि Circuit Breaker का जो ट्रिपिंग कॉइल्स होते हैं वो एनर्जाइज्ड होते हैं। ये वर्किंग में भी आपको पता चलेगा प्रॉपरली, यानी ऑपरेशन की Circuit Breaker ऑपरेट कैसे करता है, क्योंकि वहां पे ट्रिपिंग कॉइल पहले एनर्जाइज्ड होता है, वही सिग्नल फिर भेजता है और तब Circuit Breaker ऑपरेट होता है। तो ये एनर्जाइज्ड वाला कंडीशन आपको वहां पे सीखना पड़ेगा कि कैसे कॉइल एनर्जाइज होता है तभी उसको ओपन कर देता है। ओके, ना क्या बोला गया, when any part, uh, when any fault occurs on any part of the system, किसी पार्ट किसी सिस्टम के अंदर किसी पार्ट में अगर कोई फॉल्ट होता है, द ट्रिप कॉइल एनर्जाइज्ड, यही ट्रिप कॉइल होता है। अगर थोड़ी सी भाषा में देखिएगा ना तो सर्किट ये लोड से कनेक्शन होते हैं और ये रिलीफ हुआ और ये ट्रिप कॉइल हुआ। ये देखिए ट्रिपिंग कॉइल होता है, ट्रिपिंग सर्किट। अगर एक लिमिट तक करंट जा रहा है, मान लो 100 एम्पियर तक जा रहा है, तो 100 एम्पियर में ये इतना ट्रिप नहीं करेगा कि इसको ओपन कर दे, अभी क्लोज है। लेकिन सर जैसे ही मान लो ये डिडक्ट किया, 1000 एम्पियर जाने लगा, इसमें करंट की मात्रा इतनी बढ़ जाएगी, ये कर देगा क्लोज, या बैटरी ऑपरेट होगा और ये इसको खींच लेगा, इधर धकेल देगा। सो ये हो गया ओपन, सर्किट ओपन हो गया। सो ट्रिपिंग कॉइल होता है जो एनर्जाइज्ड होता है, है ना, यही एनर्जाइज्ड होगा तभी ऑपरेट होता है। ठीक है, आइए इसका आप आउट नेक्स्ट वीडियो में देखोगे बेहतर मिलेगा आपको। क्या कह रहा है, When a fault occurs on any part of the system, the trip coils of the circuit breaker gets energized and the moving contacts are pulled apart. जो moving contacts होते हैं, जो घूमने वाला, वो apart हो जाते हैं, दूर चले जाते हैं by some mechanism, कुछ मैकेनिज्म जो मैकेनिकल मैकेनिज्म होते हैं उसके थ्रू थ्रू वो क्या होते हैं, दूर चले जाते हैं। दस opening of the circuit. और ऐसे कंडीशन में सर्किट क्या होता है, ओपन हो जाता है। क्लियर? यानी बोला क्या कि जब कोई फॉल्टी कंडीशन होता है Circuit Breaker के आसपास, तो Circuit Breaker ऐसे कंडीशन में उसका ट्रिपिंग कॉइल एनर्जाइज्ड होता है और उसका जो मूविंग कॉन्टैक्ट होता है वो अपार्ट्स दूर चले जाते हैं, पुल्ड खींचे जाते हैं किसी मैकेनिकल मैकेनिज्म के द्वारा और दूर चले जाते हैं, जिससे Circuit Breaker का ऑपरेशन होता है, मतलब दो कॉन्टैक्ट आपस से दूर चले जाते हैं। ओके, नाउ ये ट्रिपिंग कॉइल्स भी बड़ा वर्ड यूज होगा आगे, ध्यान रखना। मतलब ट्रिपिंग कॉइल वही ट्रिप करता है तो वो खींच धकेल लेता है, तो दो कॉन्टैक्ट के बीच में जो ज्वाइंट पॉइंट है वो खींचा जाता है। वो मैकेनिज्म इसी तरीके का होता है ना। When the contacts of circuit breaker are separated under faulty condition, कहता है कि जब फॉल्टी कंडीशन में कॉन्टैक्ट आपस में सेपरेट हो जाता है, an arc is struck between them. जैसे सेपरेट होगा तो सबसे बड़ा ही ड्रॉबैक है कि आर्क क्या करता है, स्ट्राइक करने लगता है। स्ट्रक कहने का मतलब उत्पन्न हो जाता है, उस, उस पर उत्सर्जित हो जाता है। स्ट्रक कहे या स्ट्राइक कहे उत्पन्न कर जाता है, है ना। आर्क क्या करता है सर, उत्पन्न हो जाता है बिटवीन देम। जैसे अलग होगा आर्क का फॉर्मेशन होने लगेगा, जिसको मैं कई वीडियो में आपको दिखाया हूं। ओके, ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम होता है Circuit Breaker का। Then the current is thus able to continue until the until the discharge cases. Okay, यहां देखिए क्या करा, the current is thus able to continue, जब तक आर्क भी चलता रहेगा तब तक उससे करंट कंटिन्यूटी क्या करेगा, until the discharge cases. Discharge case में भी आपका ये क्या होगा, जैसे आपका हट गया उस कंडीशन में वो आपका करंट फ्लो करता ही रहेगा अगर आर्क रहेगा तो। Clear? Now the production of arc not only delay this current, जो प्रोडक्शन ऑफ आर्क होता है not only delay the current interruption process but it is also generate enormous heat which may cause the damage to the system or to the circuit breaker itself. क्या कहता है, द प्रोसेस ऑफ आर्क, जो आर्क उत्पन्न हो जाता है ना, ये क्या होता है उस सर्किट के अंदर सिर्फ ये नहीं होता, क्या कहता है, arc is not only delay the current interruption, मतलब कि अगर आप हट गए, मतलब मान लो हट के यहां तक आ गए तो क्या हुआ, अगर आर्क नहीं फॉर्मेशन होता तो क्या होता, मतलब डिस्कनेक्ट हो गया। लेकिन आप जब सर्किट को यहां तक खींच के लेके आ गए हो तब भी आर्क फॉर्मेशन हो रहा है, इसका मतलब करंट फ्लो कर रहा है, तो सर्किट अलग होने में टाइम लगा रहा, मतलब कंडक्शन मोड में तब भी है, मतलब सर्किट को यहां तक भेजने के बाद जो टाइम लगा वो टाइम भी आपका बर्बाद जाया, क्योंकि कंडक्शन मोड अब भी है। वो ऐसा मान लो और दूरी आप अगर आपने खींच दिया तब अगर मान लो डिस्कनेक्ट हुआ तो मतलब आर्क को बुझाने में आपको इतना वक्त का समय लग गया। तो ये कहता है कि जो आर्क फॉर्मेशन होता है तो वो सिर्फ वक्त ही आपका नहीं खराब कर रहा है, जो आप धीरे धीरे जा रहा है तो सिर्फ आपका वक्त नहीं खराब कर रहा है, उस आर्क के कारण उस सिस्टम के अंदर इतना ज्यादा हीट डेवलप हो जाता है कि वो आपके Circuit Breaker को ही लेके डूब जाएगा, मतलब उसका बेड़ा पार कर देगा। वो हीट, हीट इतना हो जाएगा, मेल्ट हो जाएगा वो Circuit Breaker, तो काम तमाम हो गया। ओके, सो ये सब बड़ा टफ काम है Circuit Breaker के अंदर जो होता है। सिर्फ तो यही इंटरप्शन, मतलब कि करंट इंटरप्ट होने में वक्त लगा देता है जब अगर आर्क बना ही रह जाता है तो। तो एक तो डिले कर रहा है सर्किट को, कह रहा है कि फॉल्ट हुआ फटाफट ऑपरेट होना चाहिए, तो ये डिले कर देता है बेचारा आर्क, और सिस्टम को भी हिट करता है और सिस्टम को खराब करने, डैमेज करने का खतरा बना रहता है। तो ये एक डेंजरस है चीज है। तो ये एक बड़ा देयरफॉर इसीलिए, इसीलिए, इसीलिए कहता है, इसके जो प्रिंसिपल है, Working principle है, इसीलिए कहता है the main problem of a Circuit Breaker is to extinguish the arc within the short possible time, so heat generated by it may not reach to damage the dangerous values. So इसीलिए कहा जाता है इसके साथ सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है, the main problem of Circuit Breaker to extinguish the arc. सबसे बड़ा इसका यही है कि आर्क को आपको जल्दी से जल्दी बुझाना है, जो उत्पन्न आग है ना उसको जल्दी से बुझाइए। इसीलिए एस एफ सिक्स देते हैं कि बुझ जाए, एयर ब्लास्ट करवा देते हैं, जैसे फॉल्ट हुआ वो हट रहा है ब्लास्ट करवाते हैं, आग को छित्र बित्र कर देते हैं कि वो आग मेजर ना बन पाए। तो ये सब पर तरीका होता है, इसलिए उसके टाइप बन जाते हैं, types of Circuit Breaker. Okay, now the main problem of Circuit Breaker is to extinguish the arc. Arc को तो बुझाना है ही within, within the shorted possible time. अब ऐसा नहीं कि आर्क एक्सटिंग्विश हो रहा है, जल रहा है, ठीक है पांच मिनट में बुझ जाएगा, नहीं सर, माइक्रो सेकेंड में, मिली सेकेंड में आपको आर्क को बुझाना है, नहीं तो इतना हीट अप होता है कि वो जला देगा आपके सिस्टम को। क्लियर ना? So within the short possible time so that heat generated by it may not reach, so कि जो इसके द्वारा इतना हीट जो डेवलप हो रहा है वो इतना ना पहुंच जाए कि आपके सिस्टम या आपके डिफरेंट कंपोनेंट को ही जला दे या उसको मेल्ट कर दे। ओके, सो ये एक इंपॉर्टेंट इसके प्रिंसिपल होते हैं। This is the basic working principle of Circuit Breaker. Circuit Breaker के ये बेसिक प्रिंसिपल है। तो बेसिक वर्किंग क्या हो वो अलग होना चाहिए, और जो आर्क का फॉर्मेशन हुआ वो जल्दी से जल्दी बुझ जाए, ये इसका बेसिक प्रिंसिपल होना चाहिए। अब इसी के लिए कैसे आर्क बुझे, तो टाइप इसके क्लासिफिकेशन आते हैं। टाइप्स ऑफ Circuit Breaker कौन से कौन से sir, S F six, oil Circuit Breaker है ना, उसके बाद air blast Circuit Breaker, vacuum Circuit Breaker है ना। तो अलग अलग Circuit Breaker है। अब उसमें आपको देखना है कि वो किस प्रिंसिपल पे काम करता है, कैसे आग को बुझा देता है, है ना। तो ये सब चीज देखना है। नाउ एक चीज और देखेंगे, इसके ऑपरेशन, Circuit Breaker कैसे ऑपरेट होता है उनकी भी चर्चा हम आपके सामने करेंगे, ताकि ये चीज बढ़िया तरीके से आप कर पाओ। वेट अ सेकेंड, अगर मैं इसमें कुछ टाइम मिले तो मैं कुछ चीज और सिखा दूं।
आ, सर इसमें Circuit Breaker को आप आपने समझ लिया एक चीज कि आ, किस तरीके से एक वर्क कर रहा है, प्रिंसिपल क्या होना चाहिए। अब इसी प्रिंसिपल के आधार पे इसके टाइप्स को बांटा जाता है कि Circuit Breaker कितने टाइप्स के होते हैं। ना Circuit Breaker का ऑपरेशन अभी नहीं बताया, प्रॉपर ऑपरेशन और बताऊंगा इतना बढ़िया कि समझ जाओगे एक्चुअली Circuit Breaker काम ही कैसा करता है। प्रॉपर एनिमेशंस एडिटिंग के साथ आप लोगों को वो मिलने वाला है। नाउ आई होप इसको आप लोग बढ़िया से उतार लीजिए, एक बार बढ़िया से उतारना नहीं है, छाप लीजिए, है ना। चलिए नाउ ये इसके बारे में पूरा डिटेल बताऊंगा कि कैसे ऑपरेट होता है, है ना। एक नॉर्मल कंडीशन में करंट ट्रांसफार्मर है, इसमें हो कि करंट कितना जाता है तो कोई ऑपरेशन नहीं, ये क्लोज रहता है। जैसे अब नॉर्मल कंडीशन में खींच लिया, मेन मैकेनिज्म यही होता है जिसको हम बहुत बेहतर तरीके से आपको समझाने वाले हैं ना। ट्रिपिंग सर्किट के रूप में कहीं आपको एग्जाम में पिक्चर के रूप में दिखाना हो तो ऐसा आप बिलाल देख सकते हो। ये एक बस बार है, ये किसी लोड पे जा रहा था लेकिन बीच में एक Circuit Breaker लगा दिया गया। Circuit Breaker को ऑपरेशन के लिए सीटी को दिखाया गया। यहाँ रिले कॉइल्स है, रिले कॉइल्स के ऑपरेशंस है और इस तरीके से ट्रिपिंग सर्किट है। इस तरीके से अरेंजमेंट आप दिखा सकते हो। इसका बेहतर सर नेक्स्ट वीडियो में पूरा एक्सप्लेनेशन के साथ इसको बताऊंगा, ठीक है। आइए, ये आप लोग चाहे तो इसको स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, है ना। ना types of Circuit Breaker, Circuit Breaker के सर कौन कौन से टाइप्स होते हैं। ओके, अब आपको पता है सर कि Circuit Breaker किसके आधार पे बांटा गया कि आर्क को बुझाने के लिए जो फीचर्स आप यूज कर रहे हो ना उसी आधार पे Circuit Breaker को बांट दिया है ना। और वही चीजें हैं, आप अगर देखोगे तो सारा चीज वही है। There are several types of classification of Circuit Breaker, there may, there are may, ये सब आप लोग को नोट डाउन करने के लिए करता हूं, वरना मैं टाइप्स ऑफ Circuit Breaker में सीधे पांच टाइप लाके छाप देता हूं, आपको दिखा दूंगा, क्योंकि हर चीज आपको पता है। क्योंकि आप लोग को बोलते हो लिखना होता है, इसीलिए मैं इतना चीजें ये राम कहानी करता हूं, नहीं तो मैं चीजों को कराते जाऊंगा, ऑब्जेक्टिव कराऊंगा तो ऐसे आप लोग को सॉल्व होते जाएंगे, या मेन पेपर भी फटाफट होते जाएंगे, कहीं कोई पॉइंट ही नहीं लगेगा कि जिस चीज को आपने समझा नहीं अभी तक, है ना। There are several ways of classification of Circuit Breaker. The there are many different types of Circuit Breaker on different basis. Okay, अलग अलग बेसिस पे बहुत सारे टाइप के होते हैं। However, however, the most general way of classification is on the basis of medium. Medium कहाँ जो उसके अंदर यूज होगा, used for arc extinguish, arc को बुझाने के लिए जो मीडियम का उपयोग करते हो उसके आधार पे खासकर इसको बांटे जाते हैं। नहीं तो इसको बांटने का अलग अलग तरीका भी है। जो high voltage Circuit Breaker, low voltage Circuit Breaker, या फिर और अलग तरीके से बांट दे एसी डीसी में तो AC Circuit Breaker, DC Circuit Breaker. लेकिन मोस्टली हम क्लासिफिकेशन देखते हैं कि आर्क को बुझाने का तरीका क्या है, और आर्क को बुझाने का जो बेस्ट सुटेबल तरीका उसी के आधार पर हम इसको बांटते हैं, और वो तरीका क्या है अभी आपको बता रहे हैं। The medium used for arc extinguish is usually oil, तेल का उपयोग करते बुझाने के लिए। इसका डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ इतना होता है जो हवा से बेहतर होता है। ओके, एयर, सल्फ, सल्फर Hexafluoride S F six, ये फुल फॉर्म कई बार कंपटीशन में भी पूछ देता है आपको, ऑब्जेक्टिव टाइप में पूछ सकता है। Okay, vacuum Circuit Breaker, okay vacuum word देख लेना, कई बार बच्चे गलती करते हैं ना, V A C W M होता है। ओके, आप लोग कहीं इतना नहीं कि सर टाइपिंग मिस्टेक कर दिया होगा तो V A double C U M कर देते हो ना। Accordingly the Circuit Breaker may classified into oil Circuit Breaker, air blast circuit breaker. इन सबको सर एक्सप्लेन करके एक एक वीडियो इस पे मिलेगा, एक एक वीडियो आपको एक एक टाइप्स पे मिलेंगे। ओके, ताकि चीजों को आप अच्छे से कर सको। तो oil Circuit Breaker, air Circuit Breaker, okay, sulphur hexafluoride Circuit Breaker, S F six Circuit Breaker. तो I hope एक बार इसको लिख लो, फिर मैं इसको ऊपर कर दूं ताकि एक और बच गया। वैक्यूम Circuit Breaker है ना, यहाँ चौथा क्या लिखोगे सर, वैक्यूम Circuit Breaker. तो यहां तक अगर आपने लिख लिया तो मैं इसको थोड़ा ऊपर कर दूं, इसको थोड़ा ऊपर कर दूं, ये लो sir vacuum Circuit Breaker. Okay, vacuum Circuit Breaker. तो मैं उम्मीद करता हूं कि ये सारे पॉइंट्स आपने नोट डाउन कर लिए होंगे। चलिए चलिए सर, चलिए थोड़ा सा ये कर देता हूँ। ये टाइप्स वाला पार्ट तो हो ही रखा है ऑलरेडी, है ना। Circuit Breaker के टाइप्स हो ही गए, ऑयल Circuit Breaker हो ही गया, ये हो ही गया, ये हो ही गया। इन सब के बारे में अपन अच्छा से तो देखना है ही, सॉरी, इन सब के बारे में तो अपने को अच्छे से तो देखना है ही, तो इसके लिए कोई कंफ्यूज नहीं होना, सारा काम आपका हो जाएगा। और आगे के वीडियोस को भी हम लगातार देखते रहेंगे ताकि चीज़ें बहुत बढ़िया से क्लियर हो। नेक्स्ट वीडियो सर देखना आप लोग, बहुत इंपॉर्टेंट है, ऑपरेशन एक्चुअली पता चल जाएगा। ओके, आज के लिए इतना ही, बेस्ट ऑफ लक।